Hello students, welcome you all on CSE subject wise. Last lecture में हमने Epsilon NFA को DFA में कन्वर्ट किया था, उसके कुछ एग्जांपल्स देखे थे, राइट। आज हम एक और एग्जांपल देखते हैं जिसमें बच्चे ऑलरेडी हम ये एग्जांपल NFA बच्चे Epsilon NFA को NFA में कैसे कन्वर्ट करते हैं देख चुके हैं। ये सेम एग्जांपल बच्चे हमने कवर किया था, Epsilon NFA को NFA में कैसे कन्वर्ट करें, राइट बच्चे। अब आज हम ये बच्चे सेम एग्जांपल Epsilon NFA को हम कन्वर्ट करने जा रहे हैं बच्चे DFA में, राइट। तो सबसे पहले हमारा स्टेप क्या है बच्चे, उस स्टेट को भी फाइनल बना दो जिस स्टेट से अकेला एप्सिलॉन लेके मैं फाइनल तक जा रहा हूँ। तो बच्चे स्टेट वन से अकेला एप्सिलॉन रीड करके आप फाइनल तक नहीं जा रहे, स्टेट टू से अकेला एप्सिलॉन रीड करके आप फाइनल तक नहीं जा रहे। It means बच्चे फाइनल स्टेट स्टेट नंबर थ्री ही रहेगी, राइट। तो बच्चे अब हम इसकी NFA टेबल बनाते हैं। कैसे होगी बच्चे NFA टेबल? बहुत इजी है, हमें एक्सटेंडेड ट्रांजिशन फंक्शन लिखने हैं इसके। अगर मैं हर एक स्टेट के स्टेट वन, स्टेट टू, स्टेट थ्री के एक्सटेंडेड ट्रांजिशन फंक्शन लिख देता हूं, दैट टेबल इज माई बच्चे NFA टेबल, राइट। तो अब देखो बच्चे, इनिशियल स्टेट वन है, स्टेट नंबर थ्री मेरी फाइनल स्टेट है। मुझे क्या करना है बच्चे, एक्सटेंडेड ट्रांजिशन फंक्शन, क्या क्या इनपुट सिंबल है बच्चे, स्टेट से जीरो के लिए और स्टेट से बच्चे वन के लिए, राइट बच्चे, ये देखना है। स्टार्ट करते हैं बच्चे अपनी प्रॉब्लम को। बच्चे स्टेट नंबर वन से जीरो रीड करके कहाँ कहाँ जा सकते हो? सर स्टेट नंबर वन से जीरो रीड करके वन पे, टू पे, वन और टू बच्चे, आ रहा है बच्चे समझ में। Next state number, state number बच्चे वन से वन रीड करके, वन से स्टार्ट किया, epsilon dot one is one, कौन सी स्टेट पे बच्चे, थ्री नंबर स्टेट पे। Epsilon one epsilon means two number state पे। ध्यान देना बच्चे, स्टेट वन से वन रीड करके कहाँ कहाँ जा रहे हो, वन से टू, कैसे, epsilon one epsilon, right, epsilon one epsilon is one. और स्टेट नंबर थ्री पे भी बच्चे epsilon dot one is epsilon, state number three, right. अब स्टेट नंबर टू से जीरो रीड करके कहाँ कहाँ जा रहे हो बच्चे, स्टेट नंबर टू से आप जीरो रीड करके कहीं पे भी नहीं जा रहे। स्टेट नंबर बच्चे टू से वन रीड करके कहाँ जा रहे हो, स्टेट नंबर बच्चे थ्री पे। आ रहा है बच्चे समझ में। स्टेट नंबर टू से जीरो रीड करके कहीं पे कहीं पे भी नहीं बच्चे। स्टेट नंबर टू से वन रीड करके, इंपॉर्टेंट है बच्चे, एक तो थ्री पे, एक वन डॉट एप्सिलॉन टू पे, तो टू और थ्री दोनों पे।
मिसिंग मत कर देना बच्चे टू कैसे आ रहे हो? वन से स्टार्ट किया वन पे ही एंड सॉरी टू से स्टार्ट किया टू से ही एंड हुआ वन रीड किया वन या फिर one dot epsilon. State number three से बच्चे ज़ीरो रीड करके कहाँ कहाँ जा रहे हो? सर एक तो स्टेट नंबर थ्री पे, एक zero dot epsilon is two पे भी, zero dot epsilon is two पे भी, टू और थ्री बच्चे। स्टेट नंबर स्टेट नंबर थ्री से बच्चे वन रीड करके कहाँ कहाँ जा रहे हो? एप्सिलॉन वन थ्री पे या फिर एप्सिलॉन वन एप्सिलॉन टू पे। तो अगेन बच्चे क्या आएगा? टू और थ्री आ रहा है बच्चे समझ में? तो ये है मेरी एनएफए टेबल। अब मुझे बनानी है बच्चे डीएफए टेबल, राइट। इस Epsilon NFA का डीएफए बनाना है, इस गिवन एप्सिलॉन का Epsilon NFA का डीएफए बनाना है, राइट बच्चे। तो डीएफए की इनिशियल स्टेट कौन सी होगी बच्चे? ऑलरेडी हमें पता है इनिशियल स्टेट वन है। वन का मुझे क्या निकालना है बच्चे? Epsilon closure, epsilon closure of initial state of epsilon NFA. Epsilon NFA की जो इनिशियल स्टेट है उसका एप्सिलॉन क्लोजर। इट मीन्स बच्चे वन से एप्सिलॉन रीड करके मैं कहाँ कहाँ जा रहा हूँ? एक तो बच्चे एप्सिलॉन रीड करके वन का तो वन पे रहेगा ही रहेगा, एक बच्चे टू पे जा रहा हूँ। आ रहा है बच्चे समझ में? तो स्टेट स्टेट वन और टू मेरी इनिशियल स्टेट होगी, थ्री पे नहीं जा रहा हूँ, थ्री पे जाने के लिए मेरे को वन रीड करना पड़ेगा। बट एप्सिलॉन क्लोजर में सिर्फ और सिर्फ हम एप्सिलॉन को देखते हैं कि एप्सिलॉन रीड करके सेट ऑफ रीचेबल स्टेट क्या है। आ रहा है बच्चे समझ में? तो अब क्या होगा बच्चे, जीरो और वन के ट्रांजिशन लगने लिखने हैं बच्चे। स्टेट वन और टू मेरी ये इनिशियल स्टेट होगी, वन टू से जीरो रीड करके, वन टू से जीरो रीड करके, one two dash means one and two बच्चे स्टेट वन टू से वन रीड करके बच्चे स्टेट टू थ्री। अब ऐसी कौन सी स्टेट है जिसके ट्रांजिशन नहीं लिखे डीएफए में? क्योंकि बच्चे डीएफए में जब भी कोई न्यू स्टेट बनेगी तो उसके ट्रांजिशन मेंशन करने होंगे। तो स्टेट टू थ्री, अब देखो बच्चे स्टेट टू थ्री से जीरो रीड करके सेट टू थ्री, वन रीड करके टू थ्री। ऐसी कौन सी स्टेट है जिसके ट्रांजिशन नहीं लिखे? ऐसी कोई भी स्टेट नहीं है। जहाँ जहाँ थ्री है वो फाइनल बना दो, बना दिया मीन्स बच्चे एनएफए में थ्री स्टेट थी तो डीएफए में बच्चे उससे कम भी हो गई। आ रहा है बच्चे समझ में? क्यों बच्चे? हमने देखा है, याद करो बच्चे, हमने एक रूल देखा था कि अगर एनएफए में एन स्टेट है तो डीएफए में जब कन्वर्ट करोगे इस एनएफए को तो मिनिमम वन स्टेट आ सकता है, मैक्सिमम टू की पावर एन आ सकता है। ऑलरेडी बच्चे यहाँ एनएफए में कितनी स्टेट है? थ्री स्टेट, तो मिनिमम वन आ सकता है, यस सर, मैक्सिमम टू की पावर एन आ सकता है, यस सर, दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है। इंपॉर्टेंट पॉइंट था बच्चे कि एनएफए में अगर एन स्टेट है तो उसे डीएफए में कन्वर्ट कर रहे हो तो मिनिमम स्टेट वन है, मैक्सिमम टू की पावर एन है, राइट।
नेक्स्ट बच्चे अब इसका DFA बनाते हैं। देखो बच्चे जब Epsilon NFA से आप लैंग्वेज को रिकॉग्नाइज करने की कोशिश करते हो तो थोड़ा मुश्किल होता है। NFA, Epsilon NFA बनाना इजी है बट लैंग्वेज रिकॉग्नाइज करना थोड़ा मुश्किल है। कैसे बच्चे? क्योंकि एप्सिलॉन ट्रांजिशन की वजह से आपको नहीं पता कि कितनी बार क्या चीज़ें एक्सेप्टेंस की तरफ जा रही है, राइट। तो बच्चे DFA बनाते हैं। DFA में बच्चे एक स्टेट है मेरी 1 और 2। इसका बच्चे जब Epsilon NFA बनाया था, ये जो लैंग्वेज एक्सेप्ट होगी कितना इजी था बनाना, उसको बच्चे Epsilon NFA का NFA बनाया थोड़ा टफ हुआ बच्चे, DFA बनाया अगेन इजी था बच्चे क्योंकि हमें मेथड पता है, बट लैंग्वेज रिकॉग्नाइज करना डायरेक्ट Epsilon NFA से थोड़ा टफ है बच्चे। तो यहाँ देखो बच्चे स्टेट 1 2 से 0 रीड किया बच्चे स्टेट 2 3 पे, स्टेट 2 3 मेरी क्या है बच्चे फाइनल स्टेट, तो जीरो सॉरी जीरो रीड किया बच्चे स्टेट 1 2 पे, 1 रीड किया स्टेट 2 3 पे, फिर बच्चे 2 3 से 2 3 पर इट मीन्स 0 और 1, राइट बच्चे। 2 3 से 0 रीड किया 2 3, 1 रीड किया 2 3, तो 0 और 1 का सेल्फ लूप आ गया। इट मीन्स बच्चे ये कौन सी लैंग्वेज है बच्चे, substring 1, substring 1 over sigma 0 comma 1। देखो बच्चे कितनी सिंपल सी लैंग्वेज थी बच्चे, बट इसका एप्सिलॉन देखो, Epsilon NFA कितना कॉम्प्लिकेटेड था। आ रहा है बच्चे समझ में? यहाँ से देख के मैं रिकॉग्नाइज भी नहीं कर पा रहा हूँ कि कौन सी लैंग्वेज एक्सेप्ट हो सकती है, राइट। तो बच्चे बहुत ईजी है, आपको देखना है बच्चे ये DFA एक्चुअल में Epsilon NFA कौन सी लैंग्वेज को एक्सेप्ट कर रहा था, सब स्ट्रिंग 1, और चेक भी कर सकते हैं बच्चे क्योंकि फाइनल तक जाने के लिए आपको मिनिमम 1 तो रीड करना ही पड़ेगा। आ रहा है बच्चे समझ में? यही था बच्चे, बहुत ईजी है, आप बना सकते हो बच्चे, राइट। तो मिलते हैं बच्चे नेक्स्ट वीडियो में। अच्छे से नोट्स मेंटेन करो। अगर बच्चे वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करो। Thank you so much.